हेलो गैस क्या मोना चुछबाई आज आ मी एक्स्प्लेंड करते चले ची तमा देश साथे 2000 इली बेनरेटी साइन्स फिक्षन मुवी जान नाम रियल स्टील एए मुवी टीर भाजेट छेलो 110 मिलियोन यूएज डॉलार एवां बॉक्स ओफिस कालेक्शन छेलो 299.3 मिलियोन यूएज डॉलार एए मुवी टीर आयम डीवी रेटीम पॉइंट 7.0 आउट अफ 10 तहलो शुरू करा जग आज केरे तो मुवी एक अदमी से शुरू होती है जोके बहुत ही स्यादा हीरलिस बिसका नाम चारल्ली है वो एक जोब्लेस आयर और रोबोर्ट पाइटिंग नहीं हालेता है जिसकी वजह से उसके पास कछ भी नहीं बचता तो वो लोगों से पैसे मांग कर घुजारा करता है। इसे पता चलता है कि एक बहुत बड़ा competition हो रहा है। जिसके लिए वो अपना एक बड़ासा रोबोट त्यार करता है। अब उस competition का दिन आ चुका था और वो अपना रोबोट लेकर अपने कार में उस तरफ जाने लगता है। इनफेक्ट आज उसके इस चाइंड रोबोट की एक बहुत बड़े बुल के साथ फाइट थी। लेकिन वो बुल कोई आम बुल नहीं था, वो कई competition सीच चुका था। काफी घुस्से वाला काले रंग का बहुत बड़ा बुल। एक लास चारली उस चिगा पर पहुन जाता है और उस बुल के उनर से अमांट बंड करता है कि अगर मैं जीत कया तो तुमने मुझे 20,000 डॉलर्स देने होंगे। तो अगे से वानर कहता है कि साहर सी बात है और अगर तुम हारे तो यही पैसा तुम्हें मुझे देना होगा। सिंपल आप fight शुरू होती है। चारली के पास एक remote control होता है जिससे वो अपने robot को control कर रहा था और दूसरी तरफ बुल को तो control करने की जरूरत ही नहीं थी वो खुद ही उस robot के लिए काफी था। चारली शुरू में तो अपनी robot को काफी अच्छी से control कर रहा होता है लेकिन फिर उसका सद्यान हटने पर उसका robot नीचे गिर्शाता है। बुल उसके robot को काफी पुरी तरह से सखनी कर शुगा था। अब चारली को tension होने लगती है कि मेरा robot अब कैसे खेलेगा। तो वह उस आदमें से कहता है कि ये मैच दुमारा स्टार्ट करते हैं। तो वह आदमी कहता है कि नाना अब तुम्हारा robot कोड़े में जाएगा। और यही होता है। उसका इतना giant bull उस robot का कुछ नहीं छोड़ता। वह उसके टुक्रे टुक्रे कर देता है। जाहिर सी बात है चार्ली अब मैं चार चुका था और उसे वादर के मताबिक 20,000 डॉलर्स उसे पुल के ओनर को देने थे। उसके पास तो सरा भी पैसे नहीं थे। तो हो खब्राश आता है और वहां से भागने लगता है। वह एक चुप जाता है। तभी वहां पर दो लोगाते हैं उसे बताते हैं कि जिस वारत के साथ तुम दस साल पहले रहते थे। उसकी डेथ हो चुकी है। और अब तुम्हारा एक बीटा भी है। जो कि दस साल करे और वह पकीला है। तुम्हें कि उसकी माँ अब इस तुम्हें में नहीं रही। तो उसकी आंट यानि खाला उसे अपने पास रखना चाहती है। अब ये फैसला कोट तुमारे इजासत के बगए तो नहीं लेने वाली। मैं इस बच्चे का ख्याल अच्छे से रख सकती हूँ कि जो माँगेगा मैं इसे दूँगी। और फिर वो जाकर चार्ली से रिक्रेस्ट करती है। चार्ली को तो कोई फर्पीन परता था कि उसका बेटा जिस मरसी के पास रहे क्यूंकि वो उससे कभी मिला जो नहीं था। और वो इजासत देने भी वाला था। लेकिन तब यूसे एक आईडी आता है। वो कहता है कि मैं ऐसे शो करूंगा जैसे मैं अपने बेटे को उसके आंट के पास नहीं बेजना चाहता। और ऑफियसली जितनी वो अमीर है वो मुझे ओफर तो जरूर करेगी कि इतने पैसों के बदले मुझे ये बच्छा दे दो। चार्ली तो इस पास से बहुत खुश हो जाता है क्यूंकि उसे बैटे बिठाई एक लाख डॉलर्स मिल चुके थे। हम उस बच्छे ख्यान चार्ली से कहते हैं लेकिन हमारे खातेर एक फेवर भी करते ना। इन फेक्ट हमें तीन महीने के लिए करींपर जाना है तो तुम्हें अपना बेटा तीन महीने के लिए अपने पास ही रखना होगा और उसके बाद हम उसे अपने साथ ले जाएंगे हमेशा के लिए तो चार्ली को उनकी बात माननी बढ़ती है अब चार्ली यहां से पैसे और अपना बेटा लेकर सीथा एक जगा पर जाता है जहांपर वो एक आगमे से मिलता है और उसे 50,000 डॉलर्स देता है उसे कहता है कि मुझे एक शानता रोबोट बना कर दो तो वो आदमी कहता है कि आप फिकर ही ना करें इतने पैसे में आपका काम हो जाएगा चार्ली का पेटा यह सारी बातें सुन लेता है तो उसे पिल्कुल अच्छा नहीं लगता चार्ली उसे कहता है कि इन पैसों के बतले में हमारे पास एक बहुत आला रोबोट आने वारा है और कुछ ही दिन में वो रोबोट उनकी तरफ आ जाता है वो दोनो उसका नाम Noezy Boy रखते हैं वो बहुत ही ज़दा चाएंट और पावरफुल था चार्ली ये प्लैन करता है कि क्यों ना इतना अचा रोबोट मेरे पास आ चुका है तो एक रोबोट फाइटिंग ही हो जाए चार्ली का बेटा कहता है कि मैं भी आपके साथ जाओंगा और अब वो दोनों एक जगा पर जाते हैं और रोबोट फाइटिंग शुरू हो जाती है चार्ली चाहता तो इतने पावरफुल रोबोट था ये उसके कि वो ये फाइटिंग जीच सकता था लेकिन था वो केरलेस ही वो ये फाइट भी पूरी तरहां से हार जाता है क्योंकि दूसरे आदमी का रोबोट पहले तो नोईजी भाई का हाथ उखाड़ता है और पिर उसके बाद उसका सर उसकी बॉड़ी से लहता कर देता है इस बाद की विज़े से चार्ली बहुत टूट जाता है अब अपने बेटी से कहता है कि कुछ भी हो मैं इस रोबोट को चोड़ करी रहूंगा और फिर वहाँ से ये दोनों चंग यार्ट जाते है ताकि वहाँ से इनको कोई ऐसा समान मिल सके जिनकी विज़े से इसका रोबोट चोड़ सके वहाँ पर बहुत ज़दा बारिश हो रही होती है और ये लोग उसके स्पेर पर्ट चोंड़ रहे होते हैं लेकिन तबी उस बच्चे का पाउँ स्लिप होता है और वह नीचे गिरने लगता है चार्ली फॉरन से उसे बचा लेता है जब वह बच्चा देखता है कि उसका पाउँ किस चीज से स्लिप हुआ तो उसे एक अजीब सी चीज दिखाई देती है वो किसी पुराने रोबोट का हाथ था वो अपने फादर से कहता है कि हम इसको पाहिर निकालते है लेकिन चार्ली कहता है कि हमारे पास इसके लिए फ्रक नहीं और पारिश की हो रही है लेकिन वो बच्चा कहता है कि ठीक है मैं खुद ही इसको निकाल लूँगा उसके बाद वो दुनों चार्ली की एक दोस्त के बास आते है जो कि रोबोट के बारे में थोड़ी बहुत नौलिज रुकती थी चार्ली अपने दोस्त से कहता है कि मेरा बेटा एक रोबोट लाया है पता नहीं चार्ली का बेटा कहता है कि आप इसको इपर देखे तो से ही यह बलकुल ठीक है अब चार्ली की दोस्त उसे और ठीक है देती है जिससे वो बलकुल एक्टिव हो जाता है उस robot का नाम Atom था, वो बहुत स्यादा strong था और unexpectedly किसी को भी नहीं पता था चारली भी यह देखके खुश हो जाता है, तो अपने बेटी से कहता है कि हम इसे competition में लिगे जाएंगे एक बहुत बड़ी competition में, जिसमें दुनिया का सब से ज़ादा strong robot है और उसे आज तक कोई भी नहीं हरा सका, Atom में एक ऐसी अच्छी ability थी कि वो चीजों को यार्ट कर लिया करता था, यानि उसे जो पर सिखाया चाता, वो फॉरें सीख लेता था उसे चाहे fighting skills दिखाओ या कुछ और दिखाओ, उसको copy कर लिया करता था और अब Charlie और उसका बेटा इस robot के training करते हैं ताकि यह उस robot से लर सके और finally वो time आज आता है जब item काफी ज्यादा train robot बन जाता है और कई competitions में हिस्सा लेता है मुझे की बात ये थी कि अब Charlie और उसका robot यानि item कई competitions चीथने लगे थे और इसके लिए Charlie को कई पार offer होती है कि हमें एपना robot पेश दो चाहे हमसे दो लाग डॉलर्स ले लो लेकिन Charlie का बेटा इस बात पर agree नहीं होता था वो कहता था कि हम और fights करेंगे और अपने robots को वो train करके बहुत बड़ा competition लेगे और जो साचा competition हो रही है इसके उज़स से item की काफी अची training भी हो रही है और आज तो item का एक और strong robot से match था और अब यह fight शुरू हो जाती है Charlie की बेटेनों से dance करना भी सिखाया था और वो dance करते हुए battle minder होता है उसका सामना एक दो सरवाले robot से होता है जो आते ही उस पे काफी भारी बड़ता है और वो दुनों लड़ने लगते है item भी पार पर उस पर अटेक कर रहा था और वो strong robot भी वो दुनों एक तुझरे को बहुत पंचिस मारते है ऐसे लग रहा था जैसे जो strong robot जीट जाएका लेकिन at last atom जीट जाता है जिसके जैसे चारली को बहुत खुशी होती है चारली उन लोगों से काफी साथा पैसे लेता है और वहाँ से चारली ही वाला होता है कि तबी उसका पुरा ना rival आ जाता है वही अद्नी जिसके बुल ने चारली के रोबोर को हरा दिया था और चारली ने उसके 20,000 डॉलर्स देने थे बोण चारली से उसके सारे पैसे शीन लेते हैं और यह सब को चारली का बेटा भी देख रहा होता है चारली काफी डिसाट हो जाता है और अपने बेटी से कहता है कि इसमें कोई future नहीं मैं तो हिन नहीं पाल सकता मेरे पास अप कोई पैसा नहीं बचा और अब उस बच्चे के आंट और अंकल भी आ जुके थे तो चार्ली से कहता है कि आओ मैं तुमें तुम्हारी आंट के बाश चोड़ो तो वो बच्चा कहता है कि नहीं मुझे आपके साथ रहना है वो जबर्दस्ती अपने बेटे को उसकी आंट को दे देता है और वापिस आ जाता है उसकी दोस्त उसे पूछती है कि तुमारा बेटा कहा है तो वो कहता है कि मैंने दे दिया उसको उसकी आंट को तुझे ऐसा करना ही था वैसे भी मैं उसका ठीक से ख्याल नहीं रख पा रहा था तो उसकी दोस कहती है कि चारली तुम होश में तो हो वो तुमारा बीटा है जब वो तुमारे साथ रहना चाहता है तो तुमें क्या मसला है तुम फॉरन उसके पास वापिस जाओं तो चारली को इसा करना पड़ता है चारली को एसास हो शुका था कि उसका बेटा ही था जिसने एटम को एतनी टेक्निक सिखाई तो अपने बेटे के पास चाहता है और उससे कहता है कि बेटे हमारा मैच आज सीयूस के साथ है यानि वही strongest robot जिसको आच तक कोई नहीं अला सका पर हमें Atom को train बता करना है तो उसका बेटा खुशी-खुशी उसके साथ आ जाता है और उसकी आण भी उसके कुछ नहीं कहती बिल्कि वो हैपन ही जासत देती है तो अब वो दिन आ चुका है जब Zeus और Atom की fighting है सब लोग काफी excited होते है क्योंकि पिछले कई matches Atom जीट रहा था और आज जिसके साथ उसका match था वो Zeus था यानि दुनिया का सबसे strong robot कई लोग उस पर बिट लगाते है वहाँ पर वो आद्मी भी आई था जिसका pull था वो कहता है कि Atom हार जाएगा तो वो भी कई स्यादा पैसों के मुट लगाता है जो कि उसके मताबिक उसको वापिस मिल ले वाले थे लेकिन किसी को क्या पता क्या क्या होता है तो अब entry होती है Zeus की जो कि काफी खौफ नक entry थी बैच शुरू होने वाला था फौरण से Atom को एक पंच दे मारता है Atom बचारा यहां किर जाता है लेकिन Zeus उसे पंच मारे ही जाता है Zeus उसे मौका ही नहीं दे रहा था कि वो भी कुछ कर पाता तो यहां पर Atom काफी फीक हो जाता है अब Zeus उसके हैट पर शौट मारता है यानि उसके सर पर पंच करता है जिससे विचारा Atom नीचे किर जाता है वो कोई मूपमेंट नहीं करता और यहां पर पहले राउंड खतम होने की काउंटिंग स्टार्ट होती है लेकिन कभी चार्ली का बेटा चिलाता है कि उठो Atom तुम्हें करना होगा और यहां पर Atom में मूफमेंट आती है Atom फॉरन से उठता है और सियूस को एक सो उठतार पंच दे मारता है वहां बेटी सारी ओडियन्स हिरान हो जाती है क्योंकि आज तक सियूस को किसी रोपोर्ट में ऐसा पंच नहीं मारा था Atom काफी अच्छा फिल करता है और वह सियूस को और पंच इस मारने लगता है लेकिन सियूस को पर आज आता है वह घुसा कि किसी ने मुझे मारा वह Atom को इतना मारता है कि उसको मुका है नहीं मिलता उसे मारने का तोनों इदूसरे को मार भी रहे होते हैं Atom खुद को Defend भी कर रहा होता है और यहां पर Round 1 का टाइम खतम हो जाता है Charlie आकर Atom को ठीक करता है उसे Cool Down करता है और अब Round 2 शुरू हो जाता है दूसरे Round में भी दोने एक उसे से लड़ रहे होते हैं लेकिन सियूस इतना स्यादा स्टॉंग था कि उसे कोई इसर नहीं हो रहा था Atom के बंचिस से अब सियूस उसे तुबारा मारने लगता है और Atom मीचे गिर जाता है लेकिन लगी उसी बत उठखड़ा होता है जबके Round का टाइम खतम होने वाला था 3rd round में भी बिल्कुल ऐसे ही होता है जबस एटम को रिंग के कॉर्णर में ले जाता है और उसे इतने बंचिस मारता है कर उसकी बॉड़ी से धुवा निकलने लगता है और Atom काफी टाउन होता है इससे पहले कि Atom का सिस्टम खराब हो जाता पेल बच जाती है और Round 4 यहां खतम हो जाता है चार्ली फोरण वहां पर आता है और Atom में कुछ चेंजिस करता है उसे ठीक करता है अब 5 राउंड शुरू होने वाला था लेकिन Atom की हालता सी नहीं थी कि वो लड़ पाता तो चार्ली का बेटा अपने फादर को एक आइडिया देता है कि हम जानते हैं कि Atom हमारे actions को copy करता है अब उसमें तो इतनी इमत नहीं है कि वो खुद से लड़ सके तो क्यों ना आप उसके पास खड़े होके वैसे actions करें तो वो भी आपको copy करने लगेगा चार्ली कहता है कैसे कैसी हो सकता है सारे लोग है और हो मुझे note करेंगे तो चार्ली का बेटा कहता है कि आप रिंग से बाहिरी रहिएगा जैसे बाखी ओडियंस शेयर अप करी होती आप भी वैसे शेयर अप करेगा किसी को कोई शक नहीं होता अब राउंग शुरू होता है ये final round था तो चार्ली भी वैसे actions करने लगता है और जैसे उनका प्लान था एटम भी उने कॉपी करने लगता है और अब शुरू होते ही सियूस उसमे काफी अटैक करने लगता है उसे पंचिस मारने लगता है शुरू में तो एटम खुद को डिफेंड कर रहा होता है लेकिन मौका देखते ही फोब यागे से पंचिस शुरू कर देता है और अब सियूस की बैटरी कम होने लगी थी जिससे वो रुटने लग जाता है काफी स्लो डाउन हो जाता है ये देख कि चार्ली काफी खुश हो जाता है और कहता है कि अब तो अससानी से मैंसे हरा सकूंगा तो वो पंचिस मारना शुरू करते है जिसको कॉपी करते हुए एटम भी उस सियूस पर पंचिस मारने लगता है सियूस का ओनर जब यह देखता है तो वो खुद उसे कंट्रोल करने लगता है से बात पर ताश दी नहीं हो रही थी कि सियूस हार रहा है दूसरी तरफ चारली भी अब काफी confident था चारली काफी उंचुची jumps लगा रहा होता है जिसको copy करके item-based use पे काफी ज्यादा attack करता है यहाँ हम पर ये reveal होता है कि चारली एक बहुत अच्छा boxer था लेकिन जब सिस दुर्णिया में robots है तो boxers का career फिल्कुल खतम हो गया लोगों ने robot fighting को prefer किया और आप boxers को कोई भी नहीं बूचता था लेकिन जब Charlie यहाँ पर इतनी अच्छी fight कर रहा होता है तो उसकी दोस्त भी रोने लगती है और उसका बेटा भी काफ emotional हो जाता है क्योंकि उसे अपने बाप पर फखर हो रहा था वो काफी proud फिल कर रहा था कि उसके फादर इतने अच्छे boxer है इतने अच्छे fighter है वो हमेशे उसे अपने फादर को ऐसा ही देखना चाहता था और डियंस Charlie को और Adam को cheer up करने लगती है चार्ली को अपने करियर की पुरानी यादे आने लगी थी तो वो काफी दिल से fight कर रहा होता है चार्ली फाइनली एटम के सरिये स्यूस के chin पर attack करता है ऐसे action hours तक किसी ने नहीं किया था ऐसा करने की वज़ा से स्यूस के system में error आ जाता है तो वो जैसे तैसे करके उसे दुबारा से खड़ा कर देता है लेकिन अब Adam को चीतना ही था और उसमे काफी confidence आ चुका था उसी उसके उड़ते ही उसे फिर से पंच मारने लगता है और काफी स्याता attack करता है जिससे जी उस पिचारा फिर से गिर जाता है जी उसका ऑनर उसे में कंट्रोलर ही तोर देता है और अब यहाँ पर जी उसकी पैटरी बिलूती यानि कोई चांस नहीं था कि जी उस दुबारा से उट खड़ा होता चारली को साफ दिख रहा था कि वो और एटम जीट चुके हैं वो काफ़ी खुश होता है और उसकी दोस्तों उसका बीटबे से काफ़ी एप्रिशेट करते हैं अब अनॉंस्मेंट होने वाली थी कि वसल में विनर कौन है लेकिन जब अनॉंस्मेंट होती है तो सब हरान रह जाते हैं क्योंकि उन्होंने स्यूस को dios बात पी थी के हर राउन में sus ने स्यादा चब परफॉर्म किया था बस आपITY राउन मेंटम नो अक्री उपन कोई भूश नहीं होता Euten कहते है कि आपbung से तो मज़ा है इतनी गाम फाईटिंग और स्वन को भीता दिया और वहां पर एटम को चैंपियन का टाइटल दिया जाता है चारली को बहुत सारे पैसे मिलते हैं और काफी जद एप्रिसियेशन भी इस यो जब खतम हो चुका था इसलिए उसे विनर बनाने का कोई फाइदा भी न होना था बस सब लोग काफी खुश होने लगते हैं और चा जाने दूंगा तो चारली का बेटा कहता है कि मुझे भी आग जैसा बनना है और यहां पर यह मूवी हैपिल येंड हो जाता है